बहनों भाइयों, इस वीडियो में चर्चा करूँगा तुला राशि पर पड़ने वाले वक्री शनि के प्रभाव को, तुला लग्न पर पड़ने वाले वक्री शनि के प्रभाव को। आप तुला लग्न के हैं या तुला राशि के व्यक्ति हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मैं हूँ पंडित दिनेश नारायण पांडे और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय चैनल grahvaani। प्रेम से बोलिए जय माता की। बहनों भाइयों, शनि नैसर्गिक कुंडली में दसम और एकादश भाव का स्वामी होता है। शनि क्या है? शनि है आपकी कार्मिक ऊर्जा, आपकी पर्सनल एनर्जी, जो जन्म जन्मांतर से आपके साथ अटैच्ड है। चौथा भाव अगर मन है तो दसम भाव अवचेतन मन है। अवचेतन मन एक हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स की तरह होता है, जहाँ आपके जन्म जन्मांतरों के किए हुए कर्मों की स्मृतियाँ संग्रहित हैं, और वहाँ है मकर का शनि। शनि है वायु तत्व और मकर राशि है पृथ्वी तत्व। तो वहाँ पर शनि जो है इन सारी स्मृतियों को संग्रहित करके रखता है, यानी आपके जन्म जन्मांतरों के कर्मों का लेखा जोखा इसी शनि के पास है, जो मकर राशि का शनि है। और इस जन्म में, जैसे कहते हैं ना कि जन्म जन्मांतर के किए हुए जितने कर्म हैं, वो जब कुछ प्रारब्ध बन करके आ जाते हैं जो इस जन्म में हमें भोगना होता है। और वो शनि कुंभ राशि का शनि है, जो एकादश भाव का स्वामी है, लाभ का स्वामी है। आपको क्या मिलने वाला है इस जन्म में, वो है कुंभ का शनि। मकर के शनि में और कुंभ के शनि में यही फर्क है कि मकर का शनि आपके जैसे हवाई जहाज का ब्लैक बॉक्स, इसी तरह आपके जन्म जन्मांतर के कर्मों को कलेक्ट किए हुए है, और इस जन्म में जो भोगना है उसका कुछ अंश वही है कुंभ राशि और वही है कुंभ राशि का शनि। और उन कर्मों का क्या फल मिलेगा, यानी क्या लाभ मिलेगा, तो एकादश भाव का लाभ भाव देखो तो नवम भाव बनता है। अब आप भाग्यशाली भी हो सकते हैं, दुर्भाग्यशाली भी हो सकते हैं, अपने पूर्वकृत जन्मों के कर्मों के कारण। बहनों भाइयों, वक्री शनि रेट्रोग्रेड सैटर्न क्या देगा? तुला राशि पर चतुर्थ और पंचम का स्वामी होता है तुला लग्न पर। चतुर्थ और पंचम भाव से जुड़ी हुई आपकी कार्मिक ऊर्जा है। इन्हीं भावों से जुड़ी हुई कार्मिक ऊर्जा है जिनका फल भोगने के लिए आप इस जन्म में जन्म लिए हैं। अब जब पंचम भाव में शनि वक्री स्थिति में होगा और आपकी जन्म कुंडली में शनि वक्री स्थिति में नहीं होगा, वर्तमान में गोचर में वक्री है, तो रिजल्ट टिपिकल मिलेंगे, परेशानी वाले मिलेंगे। क्या परेशानियाँ होंगी? मन में नकारात्मक विचारों का बाहुल्य हो जाएगा, नकारात्मक विचारों से भर जाएगा मन। हर चीज का नकारात्मक पक्ष देखेंगे, प्यार नहीं देखेंगे, घृणा देखेंगे, प्यार नहीं देखेंगे, बेरुखी देखेंगे, प्यार नहीं देखेंगे, नफरत देखेंगे। यानी हर, हर चीज का नकारात्मक पक्ष। अपनी तरक्की के लिए जो प्रयास करने चाहिए, जो अपने अंदर आत्मविश्वास होना चाहिए, वहाँ भी कमजोरी। यानी आप मन से हार जाएँगे। आपको लगेगा कि क्या फायदा होता है, क्या फायदा होता है, बहुत तो प्रयास किए लेकिन कुछ नहीं मिला। यही नकारात्मक विचार आपके पंचम भाव में शनि गोचर के मिलेंगे। लेकिन शनि अगर आपका वक्री है जन्म कुंडली में तो इनमें राहत रहेगी, ऐसा आपके साथ नहीं होगा। लेकिन शनि अगर वक्री न होकर के जन्म कुंडली में मार्गी है तो ये सारी परेशानियाँ आपको झेलनी पड़ेंगी। प्रथम दृष्टि सप्तम पर, दाम्पत्य जीवन में स्पाउस से भी थोड़े वैचारिक मतभेद पैदा करेगा। व्यापार में भी और साझीदारों के बीच में कुछ वैचारिक मतभेद पैदा होंगे। दूसरी दृष्टि लाभ भाव पर, लाभ भाव पर दृष्टि पड़ने से संघर्ष बढ़ेंगे, परिश्रम करना पड़ेगा अगर कुछ प्राप्त करना चाहते हैं, कुछ गेन करना चाहते हैं। यहां पर गिफ्ट में कुछ नहीं मिलने वाला, यहां गिफ्ट पर कुछ नहीं मिलने वाला, लगना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, संघर्ष करना पड़ेगा एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ। वो पॉजिटिव एनर्जी जो इस समय आपके लिए शार्ट हो गई है, कम हो गई है, और वो आपको पैदा करनी है अपने आत्मबल से।
तीसरी दृष्टि पड़ रही है आपके द्वितीय भाव पर। द्वितीय भाव पर दृष्टि क्या मतलब है? आपकी जमा पूंजी कम होने लग जाएगी, जमा पूंजी कम होने लग जाएगी। कहां पर? हो सकता है स्वास्थ्य खराब हो जाए, पेट से संबंधित समस्याएं हो जाएं, इन पे खर्चा करना पड़ेगा, बीमारियों पे खर्चा करना पड़ेगा। बहनों भाइयों, अगर कुंडली आप जन्म कुंडली में आपके जो शनि है वो वक्री है तो फिर विशेष रूप से ऐसी चीजें देखने को नहीं मिलेंगी, लेकिन अगर मार्गी है कुंडली में तो जरूर देखने को मिलेंगी। कुल मिलाकर के इस लग्न में शनि कारक भावों का स्वामी होता है, इसलिए देर सबेर इसके रिजल्ट्स सही हो जाते हैं, यानी प्रारंभ में समस्याएं, उसके बाद ठीक। तो करना क्या होगा आपको? सकारात्मक भाव से जुड़िए, सकारात्मक मनोभावों से आप अपने कर्तव्य को निभाइए। बेशक आपको सारी उपलब्धियां मिलेंगी, केवल एक बात का ध्यान रखिए कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत, और आपको अपने मन को नहीं हारने देना है। बस इतना ही एक पॉइंट पकड़ लीजिए, यही एक सूत्र पकड़ लीजिए, मन को नहीं हारने देना है। फिर आप आय के नए साधन भी बना लेंगे। अगर आपने कहीं प्रतियोगी परीक्षाओं में फॉर्म भरे हैं, तैयारी करके परीक्षाएं दी हैं, उनके रिजल्ट्स नहीं आए हैं, तो बेशक आएंगे और उनमें आप क्वालिफाई कर लोगे। आपके धन के खर्चे बढ़ेंगे, लेकिन धन की आमदनी के स्रोत भी बढ़ेंगे। इसलिए निराश मत होइए, क्योंकि ये जो शनि का गोचर है आपको सिर्फ और सिर्फ निराश करने के लिए आए। बस इसी से बच जाइए। सुंदरकांड का पाठ करिए, शिव जी की आराधना करिए, आपके सभी कष्ट दूर होंगे। आप सुखी रहें, समृद्ध रहें, इसी मंगलमयी कामना के साथ मैं पंडित दिनेश नारायण पांडे आपसे विदा लेता हूं। प्रेम से बोलिए जय माता की।